नमस्कार, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Practice Set 45 यानी कि 45 नंबर पर बात करेंगे, जिसमें railway NTPC and group D का Previous Years Questions रहेगा। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुने, railway NTPC and group D का Previous Years Questions रहेगा। दोस्तों इस चैनल पर टोटली Previous Years Questions ही कराया जाता है। आप कोई भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हो उस एग्जाम का Previous Years Questions इस चैनल पर कराया जाता है। तो अगर आपको Previous Years Questions का तैयारी करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर करके इस चैनल से जुड़िए और आप मेरे साथ Previous Years Questions का तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन देखते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा दूध का प्रोटीन है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा दूध का प्रोटीन है। तो केसीन जो है वो दूध का प्रोटीन है, तो ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि केसीन। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आरएनए का पूर्ण रूप क्या है। आरएनए का पूर्ण रूप क्या है दोस्तों? तो राइबोन्यूक्लिक एसिड है। आरएनए का पूर्ण रूप क्या है दोस्तों? तो राइबोन्यूक्लिक एसिड है। तो ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले दोस्तों, अगर आपको Previous Years Questions के बारे में जानकारी नहीं है तो मैं आपको बता दूं कि Previous Years Questions से सेम टू सेम सवाल रिपीट करता है। आप कोई भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हो उस एग्जाम का Previous Years Questions आपके लिए पढ़ना, समझना, जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि Previous Years Questions से सेम टू सेम सवाल रिपीट करता है। तो दोस्तों आप Previous Years Questions पर ज़्यादा फोकस कीजिए। Previous Years Questions का कंसेप्ट और आपको Previous Years Questions का जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा रखना चाहिए, क्योंकि Previous Years Questions से सेम टू सेम सवाल रिपीट करता है। दोस्तों अगर आपको Previous Years Questions का तैयारी करना है तो इस चैनल पर टोटली Previous Years Questions ही कराया जाता है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर करके इस चैनल से जुड़िए और आप मेरे साथ Previous Years Questions का तैयारी कीजिए। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और हाँ दोस्तों, एक और बात, अगर आप आधा अधूरा वीडियो देख रहे हो तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगी दोस्तों। तो अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को पूरा देखिए, एक एक क्वेश्चन का कंसेप्ट जानकारी करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आपके लिए मैं वही क्वेश्चन लेकर आता हूं जो अति आवश्यक प्रश्न है। तो आप पूरा प्रश्न को कंसेप्ट देखिए, पूरा प्रश्न को देखिए और अच्छे से तैयारी कीजिए।
ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में मौजूद तत्व कौन सा है? मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में मौजूद तत्व कौन सा है दोस्तों? तो ऑक्सीजन है। कौन सा तत्व सबसे अधिक मात्रा में प्रचुर है दोस्तों? तो ऑक्सीजन है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एंजाइम मूलतः डैश होते हैं। एंजाइम मूलतः डैश होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों? एंजाइम जो है मूलतः डैश होते हैं। तो एंजाइम जो है वो प्रोटीन होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों? प्रोटीन होते हैं। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि डीएनए अनुक्रम में जीन को चिन्हित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि डीएनए अनुक्रम में जीन को चिन्हित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है दोस्तों? तो एनोटेशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? एनोटेशन कहा जाता है। तो ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पर जाइए, वहां Career Education सर्च कर करके उस ग्रुप में ऐड हो जाइए, वहां से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। या मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वहां से भी आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। दोस्तों एक मैं आपके लिए एक मोटिवेशनल कोट बोलना चाहेंगे कि हालात चाहे जैसी भी हो, धड़कनों में नशा जीत का ही होना चाहिए। हाँ दोस्तों, अगर आप तैयारी कर रहे हैं और आपका हालात चाहे जैसी भी हो, लेकिन आपके धड़कनों में नशा जीत का ही होना चाहिए दोस्तों। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बालों का रंग डैश के कारण होता है। बालों का जो रंग है वो किसके कारण होता है दोस्तों? तो मेलेनिन के कारण होता है। बालों का जो रंग है वो मेलेनिन के कारण होता है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यौन प्रजनन में माता-पिता का योगदान होता है। यौन प्रजनन में माता-पिता का योगदान होता है तो अपने जीन का आधा हिस्सा योगदान होता है। कितना योगदान होता है दोस्तों? तो अपने जीन का आधा हिस्सा योगदान होता है। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ रहा होगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि यौन प्रजनन में माता-पिता का योगदान होता है तो अपने जीन का आधा हिस्सा योगदान होता है। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों को इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और अपने सारे ग्रुप में ज़रूर शेयर कीजिए। दोस्तों आप कमेंट करके भी बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगता है और नेक्स्ट टाइम किस टॉपिक पर आपको और वीडियो चाहिए तो आप वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मानव शरीर की एक कोशिका में कितने गुणसूत्र होते हैं? मानव शरीर की एक कोशिका में कितने गुणसूत्र होते हैं दोस्तों? तो 46 यानी कि 46 गुणसूत्र होते हैं। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गुणसूत्र किससे संबंधित हैं? गुणसूत्र जो हैं वो किससे संबंधित है दोस्तों? तो अनुवांशिक लक्षणों से संबंधित है। गुणसूत्र जो हैं वो किससे संबंधित है दोस्तों? तो अनुवांशिक लक्षणों से संबंधित है। तो ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि उस बिंदु का क्या नाम है जिस पर क्रोमोसोम में क्रोमैटिक जुड़ते हैं? उस बिंदु का क्या नाम है दोस्तों जिस पर क्रोमोसोम में क्रोमैटिक जुड़ते हैं? तो उसका नाम है दोस्तों सेंट्रोमियर। क्या नाम है दोस्तों? सेंट्रोमियर नाम है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि डैश अनुवांशिकी सामग्री के वाहक हैं। डैश अनुवांशिकी सामग्री के वाहक हैं। तो जीन अनुवांशिकी सामग्री के वाहक हैं। कौन है दोस्तों? जीन है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि डैश अनुवांशिकी सामग्री के वाहक हैं। तो जीन जो हैं वो अनुवांशिकी सामग्री के वाहक हैं। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वनस्पति भागों या बीज के बजाय कोशिकाओं के मध्य से नए पौधे को उगाना कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? तो टिश्यू कल्चर कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? टिश्यू कल्चर कहा जाता है। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक मादा युग्मक में डैश क्रोमोसोम होते हैं। कितने क्रोमोसोम होते हैं दोस्तों? तो 23 क्रोमोसोम होते हैं। एक मादा युग्मक में डैश क्रोमोसोम होते हैं। कितने क्रोमोसोम होते हैं दोस्तों? तो 23 क्रोमोसोम होते हैं। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मानव के अनिषेचित अंडे में होते हैं। मानव के अनिषेचित अंडे में होते हैं तो एक एक्स क्रोमोसोम होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों?
एक एक्स क्रोमोसोम होते हैं। मानव के अनिषेचित अंडे में होते हैं तो एक एक्स क्रोमोसोम होते हैं। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मानव शरीर की कोशिकाओं में डैश पाए जाते हैं। मानव शरीर की कोशिकाओं में डैश पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं दोस्तों? तो तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। एक मानव शरीर की कोशिकाओं में डैश पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं दोस्तों? तो तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस प्रकार का पुनर्जनन अधिक विविधता ला सकता है? किस प्रकार का पुनर्जनन अधिक विविधता ला सकता है दोस्तों? तो लैंगिक प्रकार के पुनर्जनन। किस प्रकार के पुनर्जनन अधिक विविधता ला सकता है दोस्तों? तो लैंगिक प्रकार के पुनर्जनन ला सकता है। तो ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक नवजात बालिका की कोशिकाओं में गुणसूत्र का कौन सा संयोजन होता है? एक नवजात बालिका की कोशिकाओं में गुणसूत्र का कौन सा संयोजन होता है दोस्तों? तो चौवालीस गुणसूत्र प्लस एक्स एक्स होता है। चौवालीस गुणसूत्र प्लस एक्स एक्स होता है। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बच्चे का लिंग किससे संबंध निर्धारित होता है? बच्चे का जो लिंग है वो किससे निर्धारित होता है दोस्तों? तो गुणसूत्र से निर्धारित होता है। बच्चे का जो लिंग है वो किससे निर्धारित होता है दोस्तों? तो गुणसूत्र से निर्धारित होता है। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अनुवांशिक लक्षणों के जीन समूह को कहते हैं। अनुवांशिक लक्षणों के जीन समूह को कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? तो जीनोटाइप कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? जीनोटाइप कहते हैं। तो ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पीढ़ी में दिखाई देने वाला लक्षण है। पीढ़ी में दिखाई देने वाला लक्षण है तो प्रबलता है। पीढ़ी में दिखाई देने वाला लक्षण है दोस्तों तो प्रबलता है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन तो रहा नहीं, इतना क्वेश्चन मैं लेकर आया हुआ था। उम्मीद करता हूं कि आपको सारा क्वेश्चन याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारा क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, क्योंकि आपके लिए एक-एक सवाल इम्पोर्टेंट।